दोस्तों, यहाँ पर मेरा हाथ में दो लाइसेंस है, दोनों लाइसेंस मेरा है, एक है नॉन टी आर, एक है टी आर, ठीक है। आज से कुछ दिन पहले मेरा जो लाइसेंस था वो नॉन टी आर हुआ करता था, लेकिन अभी मैं कुछ दिन पहले उसे टी आर में कन्वर्ट किया। कैसे किया इस वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले जान लेते हैं कि टी आर लाइसेंस आखिर ज़रूरी क्यों होता है। आपका पास जो non T R L N B licence होता है, इसी लाइसेंस से आप कमर्शियल जो व्हीकल है ये तो आप चला लेते हैं, लेकिन प्रॉब्लम कहाँ पे आते हैं दोस्तों, जब आपका कमर्शियल व्हीकल यानी जो पीला प्लेट वाला गाड़ी जब एक्सीडेंट हो जाएगा, उसके बाद एक्सीडेंट करने के बाद आप जब क्लेम करने जाएंगे इंश्योरेंस से, आपका गाड़ी जब रिपेयरिंग के लिए जाएगा शोरूम में, यहाँ पर तभी जाके आप प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। अगर आपका जो गाड़ी है पीला प्लेट है, कमर्शियल है, लाइसेंस आपका नॉन टी आर वाला है, तो यहाँ पर जो इंश्योरेंस कंपनी है वो आपको ये क्लेम करने से मना कर देगी। तो इसके लिए अगर आपका गाड़ी अगर कमर्शियल व्हीकल है, अगर आपका कमर्शियल व्हीकल है तो आप क्या, क्या आपको क्या करना है, टी आर लाइसेंस के लिए आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। टी आर लाइसेंस आपको बना लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर दो चार सौ, पाँच सौ या हज़ार रुपये एक्स्ट्रा जाएगा, इसकी वजह से आपको आगे जाके बड़ी मुसीबत में आप फंस सकते हैं। तो इसके लिए अगर आपका गाड़ी कमर्शियल है तो आप यहाँ पर टी आर लाइसेंस को ज़रूर बना लीजिए, इग्नोर ना करें, ठीक है। तो इस वीडियो में आपको बेसिक स्ट्रक्चर आपको बताऊंगा कैसे नॉन टी आर लाइसेंस आप टी आर में टी आर में कन्वर्ट कर सकते हैं, इसका एक बेसिक स्ट्रक्चर आपको समझाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले आपको एम परिवहन का वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है एडिशनल व्हीकल क्लासेस करके, वहाँ पर आपको जाना है। जाने के बाद आपका जो नॉन टी आर लाइसेंस है उसका पूरा डिटेल्स वहाँ पर डाल देनी है, उसका डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगा और वहाँ पर आपको नॉन टी आर से टी आर में आपका उसे ऐड करना है लाइसेंस को, ठीक है। और वहाँ पर आपको पेमेंट भी पे करना होगा। नॉर्मली जो पेमेंट है LMV लाइसेंस का नॉन टी आर से टी आर, मेरा केस में 159 का मैंने पे किया था, 159, 160 से एक रुपया कम, ठीक है। हो सकते है आपका सिटी आपका स्टेट में इसका रेट अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। तो आपको जब यहाँ पर पे करना है, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना होगा, एक मेडिकल डिक्लेरेशन फॉर्म, सॉरी एक फिटनेस फॉर्म यहाँ पर आपको सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको फिल करना है। ये भी ऑनलाइन फिल करना होगा और आपको क्या करना है उसे डाउनलोड कर लेना है। तीसरा यहाँ पर एक है फॉर्म वन ए जो कि मेडिकल सर्टिफिकेट है, आपको किसी डॉक्टर की सहायता से इसको बनाना होगा। सबसे पहले तो आपको form one self declaration form, दूसरे नंबर पे फॉर्म वन ए जो मेडिकल किसी डॉक्टर की, डॉक्टर आपको कैसे मिलेगा ये भी वहाँ पर वेबसाइट में जाके अगर सर्च करेंगे तो आपका आजू बाजू में कौन डॉक्टर है यहाँ पर आपको यह भी पता चल जाता है, ठीक है। और फॉर्म टू आपका जो मेन एप्लीकेशन फॉर्म है यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, दो तीन चीज़ें जो है जैसे कि form two, form one self declaration form, form one है मेडिकल सर्टिफिकेट, और यहाँ पर जो आप पेमेंट करेंगे उसका स्लिप, 159 का मैंने पे किया था, उसका स्लिप आप ले लेंगे। लेने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको आरटीओ विजिट करना होगा। आप आरटीओ में जाके ये आपका लाइसेंस भी लेके जाएंगे ओरिजिनल, ठीक है, आपका लाइसेंस वहाँ पर शो करना है और पूरा डॉक्यूमेंट वहाँ पर सबमिट कर देंगे, ठीक है। सबमिट करते ही उसी दिन या उसका दूसरा दिन आपको एक लर्नर लाइसेंस इशू किया जाएगा। यहाँ पर कोई भी आपको टेस्ट वगैरह नहीं लिया जाएगा उसी टाइम। कोई भी लर्न, जैसे कि हम पहले लर्नर लाइसेंस बनाने के लिए ऑनलाइन एग्ज़ाम देते हैं, यहाँ पर आपको कोई एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं। बिना एग्ज़ाम के यहाँ पर लर्नर लाइसेंस आपका बन जाएगा और एसएमएस भी आ जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तीसरा जो मेन स्टेप है, जब आपका लर्नर लाइसेंस आ गया, जब आपका लर्नर लाइसेंस आ गया उससे एक महीने के बाद आपको क्या करना होगा, स्लॉट बुक करना होगा ड्राइविंग लाइसेंस टेस्ट के लिए। यहाँ पर लेकिन आपको यहाँ पर टेस्ट के लिए आरटीओ में जाना होगा। तो जब आप स्लॉट बुक करेंगे उसके बाद आपको पूरा डॉक्यूमेंट फिर से लेके जाना है। उसके साथ साथ में आपको और एक डॉक्यूमेंट, मेन डॉक्यूमेंट ऐड करना है जिसका नाम है फॉर्म फोर्टीन, चौदह। ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा आपको मैं बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, पूरा डॉक्यूमेंट लेके और एक महीने के बाद स्लॉट बुक करेंगे। स्लॉट बुक करके वहाँ पर जाके टेस्ट देंगे। टेस्ट पास होने के बाद 10 या 15 दिन में बाई कुरियर बाई पोस्ट आपका घर पे यहाँ पर टीआर वाला लाइसेंस आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपको फॉर्म 14 कैसे मिलेगा? फॉर्म 14 आपको मिलेगा दोस्तों यहाँ पर किसी भी ड्राइविंग स्कूल, जो लोग ड्राइविंग सिखाते हैं उनका स्कूल की आपको सहायता लेना होगा, उनकी मदद लेनी होगी। अगर आप उनकी मदद नहीं लेते हो तो यहाँ पर आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है यहाँ पर नहीं बन पाएगा। टीआर लाइसेंस बनाने के लिए यहाँ पर किसी स्कूल में ड्राइविंग लाइसेंस उनके पास जाना आपको ज़रूरी होगा उनसे, क्योंकि इनके पास क्या है, गवर्नमेंट की रूल के मुताबिक आपको किसी ड्राइविंग स्कूल पे आपको अटेंडेंस दिखाना होता है कि आपने इतना दिन वहाँ पर अटेंड किया, यानी ट्रेनिंग किया, ठीक है। उसका पूरा डेली का अटेंडेंस लगता है बाई ओटीपी, आपका पास ओटीपी आता है तो आप ओटीपी उनको देते हो, वो अटेंडेंस लगाते हैं। ऐसा करना होगा आपको, ठीक है। जब आप ऐसा कर लेंगे उसके बाद आपके पास क्या होगा, ये जो ड्राइविंग स्कूल है वहाँ से आपको फॉर्म 14 दिया जाएगा। तो उसी फॉर्म के साथ आप पूरा डॉक्यूमेंट लेके और जिस दिन आप आरटीओ में जाएंगे टेस्ट के लिए उसी दिन आपको ये क्या करना होगा, फॉर्म 14 के साथ बाकी डॉक्यूमेंट लेके वहाँ पर पहुँचना है, ठीक है। तो बेसिकली देखा जाए तो यहाँ पर आप जब नॉन टीआर से टीआर में आप कन्वर्ट करते हो तो इसके लिए आपका जो मेन जो मेन जो काम है यहाँ पर ड्राइविंग लाइसेंस, ड्राइविंग स्कूल की मदद लेना ज़रूरी हो गया, ठीक है। क्योंकि बिना ड्राइविंग लाइसेंस ज्वाइन करके आप ड्राइविंग स्कूल ज्वाइन करके आपको यहाँ पर फॉर्म 14 नहीं मिलेगा।
और मिलता भी है, और मिलता भी है। कैसे मिलता है? देखिए, अगर आपका कोई जान पहचान है, थोड़ा पैसा देके उनसे ये काम आप करवा सकते हैं। किसी को मिल सकता है, किसी को नहीं मिल सकता है, ठीक है। तो मेरा केस में मैंने क्या किया, देखो मेरा कहानी आपको बता देता हूँ। मैं पहले का जो प्रोसेस है, मैंने ऑनलाइन गया, मेरा पेमेंट फ़ीस किया और फीस को पे किया। उसके बाद मैंने क्या किया, ड्राइविंग स्कूल में मैं भी गया, वहाँ पर जाके मैंने 2000 का पेमेंट किया, क्योंकि वो जो अटेंडेंस लगाए उसके लिए मैंने 2000 का पेमेंट किया। उसके बाद मेरा ये काम हुआ। तो अगर आपको लगता है कि आप खुद से इतना मगजमारी आप नहीं कर पाएंगे, सीधी सी बात, आप अपना लाइसेंस लेके किसी ड्राइविंग स्कूल वाला के पास चले जाइए, वहाँ पर जाके उनको दे दीजिए, वो आपसे कुछ पैसा चार्ज करेंगे। चार्ज कितना करेंगे ये फिक्स नहीं है। नॉर्मल जो चार्ज है, नॉर्मल जो गवर्नमेंट को देने का चार्ज है, वो मेरा केस में वन फोर फिफ्टी नाइन था। आपका केस में हो सकता है आपका सिटी की या आपका स्टेट की वजह से अलग-अलग हो सकता है। लेकिन जब आप स्कूल में जाएंगे, वहाँ पर जाने के बाद आपसे कोई 2000 चार्ज करेगा, कोई 3000, कोई 5000, कोई 6000 तक भी चार्ज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये चार्ज करेंगे और आपको वहाँ पर जाके ये चीज़ करवाना भी होगा, अदरवाइज़ आपका जो नॉन टी आर लाइसेंस है ये टी आर में कन्वर्ट नहीं हो सकता है, ठीक है। सो आज के वीडियो में आपको मैंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझाया कैसे होता है। सबसे पहले तो आप यहाँ पर फी आपको एम परिवहन में आना है, वहाँ पर आके आपका जो डिटेल्स है यहाँ पर ऐड करना है। आपको ऑप्शन मिलेगा व्हीकल एडिशनल क्लास करके, वहाँ पर आपको डिटेल्स को ऐड करना है, आपका नॉन टी आर से टी आर में ऐड करना है, फीस पेमेंट करनी है, उसके बाद डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं आर टी ओ में जाके, आपको उसी दिन ही एल एल जो लर्नर लाइसेंस उसी दिन ही मिल जाएगा, ठीक है। आपको लिंक मिल जाएगा डाउनलोड करने के लिए आपको। उसके बाद आपको किसी स्कूल का मदद लेना होगा, वहाँ पर जाके आप एडमिशन हो जाएंगे या बिना एडमिशन होके भी आप ये चीज़ कर सकते हैं, थोड़ा पैसा देके। वहाँ पर आपको डेली अटेंडेंस लगेगा वहाँ पर बाई ओ टी पी। तो यहाँ पर अटेंडेंस ज़रूरी नहीं कि आपको वहाँ पर जाके क्लास लेना है, ट्रेनिंग लेना है, आप घर पे बैठे बैठे वो ओ टी पी वो सेंड करेंगे, आप वहाँ पे घर बैठे बैठे उनको ओ टी पी प्रोवाइड कर सकते हैं और आपका इसी तरह अटेंडेंस लग के तैयार हो जाएगा। उस ओ टी पी लगने के बाद आपको वहाँ से ये अटेंडेंस शीट और फॉर्म 14 यहाँ पर ड्राइविंग स्कूल से मिलेगा और उसका एक महीने के बाद आपको स्लॉट बुक करके वहाँ पर जाके आपको आर टी ओ में ड्राइविंग टेस्ट देना है और वहाँ पर क्या करना है, फॉर्म वगैरह सबमिट कर देना है। उसके 10-15 के बाद, 10-15 दिन के बाद बाई पोस्ट आपका पास जो टी आर लाइसेंस है वो बाई कुरियर बाई पोस्ट आपका जो पता है उसी पर भेज दिया जाएगा। एक चीज़ का ध्यान रखें, जो एड्रेस आपका नॉन टी आर लाइसेंस में, LMV लाइसेंस में पहले हुआ करता था, उसी एड्रेस पर आपका जो टी आर लाइसेंस, नया वाला लाइसेंस जो बनेगा, सेम एड्रेस पर बाई पोस्ट आएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको थोड़ा सा भी जानकारी मिले होगा। अगर और डिटेल्स में आपको जानकारी चाहिए, इस वीडियो के नीचे comment कीजिए, मैं आपको और भी स्टेप बाय स्टेप वीडियो लेके आ जाऊंगा। अगर आपको इस वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए आगे आने वाली अपडेट पाने के लिए।